किसान भाइयों, आप सभी का स्वागत है। गन्ने की पौध का रोपण कैसे करें, ख़ास तौर से इस समय कि आपकी जो पौध है वह अच्छी हो सके। किसान भाइयों, जिस खेत में आपने नर्सरी लगाई हो या ट्रे में लगाई हो, उसकी पहले हल्की सिंचाई कर दें। उसके बाद ऊपर की जो पत्तियाँ हैं उनको काट दें। ऊपर की पत्तियों के काटने से आपको कई तरीके के फ़ायदे होंगे। एक, जब आप पौध रोपित करेंगे तो ट्रांसपायरेशन से जो वाटर का लॉस होता है वह नहीं होगा। और दूसरी ओर अगर कोई जानवर आपके खेत में तो वह भी उसको नहीं खाता है। और साथ ही में हार्मोनल बैलेंस इस तरीके से हो जाता है कि रूटिंग तेज़ी से होती है। जब हम खेत में पौध लगाते हैं तो जल्दी से लग जाती है। लगाते समय ध्यान रखें कि इस समय पौध से पौध की दूरी 15 इंच से ज़्यादा न रखें और साथ ही में जो लाइन से लाइन की दूरी है वह चार फीट रखें। अगर आपको छोटे ट्रैक्टर से निराई गुड़ाई का काम करना है तो यह दूरी 135 सेंटीमीटर तक रख सकते हैं। अब लगाने की बात आती है, जो आप ट्रेंच बनाएं वह वी आकार की जो ट्रेंच बनती है उसको बनाएं। वी आकार की ट्रेंच में ये फ़ायदा है कि सब सॉइल मॉइस्चर यानी ज़मीन से अंदर की जो नमी होती है वह बनी रहती है और साथ ही में जब पौधा हम लगा देते हैं तो हल्की सी छाया भी उस पर रहती है वी आकार की जो ट्रेंच होती है उसमें। ट्रेंच बनाएं, उसकी गहराई 20 सेंटीमीटर से ज़्यादा ना रखें, 20 से 25 सेंटीमीटर ज़्यादा से ज़्यादा रखें। और साथ ही में यह ध्यान रखें कि जो आपको खाद की मात्रा डालनी है वह बहुत थोड़ी मात्रा पौध के केस में पहले डालें, जैसे दो बैग सिंगल सुपर फास्फेट, एक बैग म्यूरेट ऑफ पोटास और 25 किलोग्राम यूरिया डाल करके और फिर पौधा आप लगा सकते हैं। पौध सूखा लगाना चाहिए, यानी पहले आप नाली बना लें, नाली बिल्कुल सीधी हो, भुरभुरी मिट्टी हो और फिर इसमें पौध 15 इंच की दूरी पर लगाएं। पौध सूखे में लगाएं और बाद में पानी चला दें। पानी जब चलाएं तो धीमे चलाएं जिससे कि पौध हमारी टेढ़ी ना होने पाए। पौध को लगाने के बाद उसको पैर से दबा दें, यानी प्रेस कर दें ताकि कोई गैप ना रह जाए, जिससे नमी का ह्रास नहीं होगा और पौध आपकी जल्दी से लग जाएगी। इसके साथ जो एक ज़रूरी बात है कि जितनी भी पौध लगाएं इसमें मॉर्टेलिटी आती है, यानी कुछ पौधे मर जाते हैं। जितना पौधा आप लगाते हैं उसमें से 10% आप रख लें, यानी गैप फिलिंग जब आपको करने की आवश्यकता हो, पहली दूसरी सिंचाई पर जहाँ लगता है कि पौधा आपकी नहीं चल पा रही है, नेचुरल कुछ पौध आपके ज़रूर उसकी मॉर्टेलिटी होती है, गैप फिलिंग कर देंगे तो आपका बेहतर तरीके से पौधा चल पाएगा। पौध लगाते समय यह भी किसान भाइयों को ध्यान रखना है कि जो नीचे की पिंडी है वह मिट्टी में केवल इतना ढकें जितने की पिंडी बनी हुई है। पौध को ज़्यादा मिट्टी में न ढकें, भले ही आपको बार बार थोड़ा थोड़ा पानी लगाना पड़े। पानी लगाने का जो सबसे अच्छा साधन पौध लगाते समय हो सकता है वह ड्रिप इरिगेशन हो सकता है, चूँकि ड्रिप इरिगेशन से आप पूरे खेत में एक साथ और कम मात्रा में पानी दे सकते हैं। हमेशा यह ध्यान रखें, फ्लड मेथड से कभी भी पौध लगा करके पानी ना दें, बल्कि जिस तरीके से यहाँ पर दिखाया गया, हमारे किसान मनोज सिंह जो सहरिया गांव गोंडा के रहने वाले हैं, इनके प्लाट का हमने भ्रमण किया था और इसमें पौध लगाई गई है।
ये लाइन जैसे सीधा आएगा ना तो दिखाई पड़ेगा।
हालांकि इन्होंने पहले पानी भर के तब पौध लगाई है, लेकिन मेरी सलाह है कि पहले आप पौध लगा लें और फिर पानी चलाएं हल्का, जिससे कि आपकी पौध की गहराई आपको पता चल सके और साथ ही में पौध आसानी से लगाई भी जा सके।
और लाइन इधर से आई है तो सीधा।
पौधे लगने के 15 से 20 दिन बाद आप इसमें ड्रेंचिंग कर सकते हैं यूरिया की, और साथ ही में हल्का स्प्रे इमिडाक्लोप्रिड का एक एम एल प्रति लीटर पानी मिला करके कर सकते हैं। इस तरीके से आपकी पौध बेहतर चलेगी। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।